हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल आस क्लास में। आज की इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान के 100 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे और इस 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में 100% आएगा, ये हमारा गारंटी है। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और हमारे वेबसाइट पे ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है, तो अभी तक आप टेस्ट नहीं दिए हैं तो जाके टेस्ट दे लीजिएगा। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना नहीं आता है तो वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं और ये जो हम पढ़ा रहे हैं इसका पीडीएफ आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो ये सभी हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पे आपको बोलना है कि सर मुझे ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है। तो भारत में एक से अधिक दल है, इसलिए भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे हम लोगों को 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न सॉल्व करना है, तो हम यहाँ पे फटाफट सॉल्व करेंगे। और आप लोगों को भी क्या करना है कि लाइव चैट में आपको आंसर फटाफट बताना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ। यहाँ पे आपको बताना है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ, तो उन्नीस सौ बावन में हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि the history of the loss of Vietnam के लेखक हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि the history of the loss of Vietnam के लेखक कौन हैं, तो फान बोई चाऊ हैं, इन्हें आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि भारत एक राष्ट्र है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत एक कैसा राष्ट्र है, तो भारत एक विकासशील राष्ट्र है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि प्लास्टिक मुद्रा का एक उदाहरण है। इसमें से आपको बताना है कि कौन प्लास्टिक मुद्रा का एक उदाहरण है। तो जो एटीएम कार्ड होता है ये प्लास्टिक मुद्रा का एक उदाहरण होता है, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर।
छः नंबर प्रश्न है कि भारत में कहाँ महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में कहाँ महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है, तो पंचायती राज संस्थाओं में है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुआ? यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व व्यापार संगठन का स्थापना कब हुआ, तो उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है, तो भारत का केंद्रीय bank reserve bank of India है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि सबसे अधिक पक्की सड़कों की लंबाई वाला राज्य है। यहाँ पे आपको बताना है कि सबसे अधिक पक्की सड़कों की लंबाई वाला राज्य कौन सा है, तो महाराष्ट्र है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि सूचना का अधिकार अधिनियम कानून कब लागू हुआ? यहाँ पे आपको बताना है कि सूचना का अधिकार अधिनियम कानून कब लागू हुआ, तो 2005 में लागू हुआ। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? यहाँ पे आपको बताना है कि टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे, तो मैसूर के शासक थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि पंजाब में भूमि निम्नकरण का मुख्य कारण कौन सा है? यहाँ पे आपको बताना है कि पंजाब में भूमि निम्नकरण का मुख्य कारण कौन सा है, तो अधिक सिंचाई है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि वार एंड पीस किसकी रचना है? यहाँ पे आपको बताना है कि वार एंड पीस किसकी रचना है, तो लियो टोल्स्टॉय की रचना है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? यहाँ पे आपको बताना है कि वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था, तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है, तो ये पटना नगर में स्थित है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सामाजिक विज्ञान के सौ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा।
और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि सांप्रदायिक राजनीति आधारित होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि सांप्रदायिक राजनीति किस पर आधारित होता है, तो ये धर्म पर आधारित होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किसको प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से किसको प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, तो कृषि क्षेत्र को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि किसने कहा था कि संसाधन होते नहीं बनाए जाते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि किसने कहा था कि संसाधन होते नहीं बनाए जाते हैं, तो जिम्मरमैन ने कहा था। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र की सफलता निर्भर करता है। यहाँ पे आपको बताना है कि लोकतंत्र की सफलता किस पर निर्भर करता है, तो नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर निर्भर करता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि किसने कहा था कि बिहार के बिना भारत का विकास संभव नहीं है। यहाँ पे आपको बताना है कि किसने कहा था कि बिहार के बिना भारत का विकास संभव नहीं है, तो एपीजे अब्दुल कलाम जी ने कहा था। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है, तो मुंबई का बंदरगाह है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि सेफ्टी लैम्प के आविष्कारक हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि सेफ्टी लैम्प के आविष्कारक कौन हैं, तो हेम्फ्री डेवी हैं, इन्हें आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना कब हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना कब हुआ था, तो अठारह सौ पचासी में हुआ था। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि कागज का आविष्कार किस देश में हुआ। यहाँ पे आपको बताना है कि कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था, तो कागज का आविष्कार चीन में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि ग्राम कचहरी का प्रमुख कौन होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि ग्राम कचहरी का प्रमुख कौन होता है, तो सरपंच होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर।
छब्बीस नंबर प्रश्न है कि अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि अंकोर वाट का मंदिर कहाँ पे स्थित है, तो कंबोडिया में स्थित है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आप लोग फटाफट यहाँ पे लाइव चैट में आप लोग आंसर दीजिए, हम सभी का यहाँ पे नाम ले रहे हैं और यहाँ पे सभी का आंसर भी देख रहे हैं, तो आप लोग फटाफट यहाँ पे आंसर दीजिए। और इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान के सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे, जिसमें से फाइनल बोर्ड परीक्षा में चालीस प्लस प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आएगा, ये हमारा गारंटी है। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि मानव पूंजी के प्रमुख घटक हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि मानव पूंजी के प्रमुख घटक क्या हैं, तो ज्ञान, कौशल और अनुभव, यानी ये सभी हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि नेपा नगर प्रसिद्ध है। यहाँ पे आपको बताना है कि नेपा नगर किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये अखबारी कागज के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग होते हैं, तो वैश्वीकरण के मुख्य पांच अंग होते हैं। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस किस दिन मनाया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो एक मई को मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि जनेवा समझौता में किस देश को दो भागों में बांटा गया। यहाँ पे आपको बताना है कि जनेवा समझौता में किस देश को दो भागों में बांटा गया, तो वियतनाम को दो भागों में बांटा गया। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं, तो नीला ग्रह कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है। यहाँ पे आपको बताना है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है, तो श्वेत क्रांति का संबंध दूध से है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत की मुख्य खाद्य फसल कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत की मुख्य खाद्य फसल कौन सा है, तो चावल है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर।
पैंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है, तो भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सा मिट्टी पाया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सा मिट्टी पाया जाता है, तो जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और आप लोग आंसर फटाफट लाइव चैट में आप लोग शेयर कीजिए। यहाँ पे देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न है कि आधुनिक छापखाना का आविष्कार किसने किया था। यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक छापखाना का आविष्कार किसने किया था, तो गुटेनबर्ग ने किया था। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल कौन सा है, तो जादूगोड़ा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि गिरमिटिया मजदूर किसे कहा जाता था। यहाँ पे आपको बताना है कि गिरमिटिया मजदूर किसे कहा जाता था, तो अनुबंधित मजदूर को गिरमिटिया मजदूर कहा जाता था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि महात्मा गांधी किस पत्रिका का संपादन किए थे। यहाँ पे आपको बताना है कि महात्मा गांधी किस पत्रिका का संपादन किए थे, तो हरिजन पत्रिका का संपादन किए थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि मरुस्थलीय मृदा किस राज्य में पाया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि मरुस्थलीय मृदा किस राज्य में पाया जाता है, तो राजस्थान में पाया जाता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न है कि बांग्लादेश का उदय किस वर्ष हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि बांग्लादेश का उदय किस वर्ष हुआ था, तो 1971 में हुआ था। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तिरालीस नंबर। तिरालीस नंबर प्रश्न है कि भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय अधिक है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय अधिक है, तो गोवा राज्य की प्रति व्यक्ति सबसे अधिक है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर।
चौवालीस नंबर प्रश्न है कि काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है। तो काली मिट्टी का दूसरा नाम रेगुन मिट्टी होता है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि किस राज्य में खनिज तेल का भंडार है? यहाँ पे आपको बताना है कि किस राज्य में खनिज तेल का भंडार है। तो असम राज्य में खनिज तेल का भंडार है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि भारत में सबसे अधिक कोयला किस राज्य में उत्पादित होता है? यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में सबसे अधिक कोयला किस राज्य में उत्पादित होता है। तो झारखंड राज्य में होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है। तो ये सतलज नदी पर स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि बिहार का सुख किस नदी को कहते हैं? यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार का सुख किस नदी को कहते हैं। तो बिहार का सुख कोसी नदी को कहते हैं। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनचास नंबर। उनचास नंबर प्रश्न है कि बिहार में किसकी प्रधानता है? यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में किसकी प्रधानता है। तो बिहार में कृषि की प्रधानता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पचास नंबर। पचास नंबर प्रश्न है कि सूचना का अधिकार कैसा अधिकार है? यहाँ पे आपको बताना है कि सूचना का अधिकार कैसा अधिकार है। तो ये वैधानिक यानी संवैधानिक अधिकार है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्यावन नंबर। इक्यावन नंबर प्रश्न है कि वैश्वीकरण से देश एक दूसरे से हुए हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि वैश्वीकरण से देश एक दूसरे से हुए हैं तो करीब हुए हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बावन नंबर। बावन नंबर प्रश्न है कि कौन बीमारू राज्य नहीं है। इसमें से आपको बताना है कि कौन बीमारू राज्य नहीं है। तो यहाँ पे देखिए बिहार, मध्य प्रदेश और उड़ीसा ये तीनों बीमारू राज्य है, लेकिन कर्नाटक बीमारू राज्य नहीं है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और हम आज यहाँ पे फटाफट सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखेंगे सामाजिक विज्ञान का। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरपन नंबर।
तिरपन नंबर प्रश्न है कि सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म बिहार के किस नगर में हुआ था? यहाँ पे आपको बताना है कि सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह का जन्म बिहार के किस नगर में हुआ था? तो पटना नगर में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौवन नंबर। चौवन नंबर प्रश्न है कि भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना कब हुआ था? यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना कब हुआ था, तो 1935 में हुआ था। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचपन नंबर। पचपन नंबर प्रश्न है कि योजना आयोग का नया नाम क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि योजना आयोग का नया नाम क्या है, तो योजना आयोग का नया नाम नीति आयोग है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छप्पन नंबर। छप्पन नंबर प्रश्न है कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुआ? यहाँ पे आपको बताना है कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुआ, तो 1920 में हुआ। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न संतावन नंबर। संतावन नंबर प्रश्न है कि सामाजिक विभाजन का आधार नहीं है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सामाजिक विभाजन का आधार नहीं है, तो मानवता सामाजिक विभाजन का आधार नहीं है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अंठावन नंबर। अंठावन नंबर प्रश्न है कि पंचायती राज्य की शुरुआत किस राज्य से हुई थी? यहाँ पे आपको बताना है कि पंचायती राज्य की शुरुआत किस राज्य से हुई थी, तो राजस्थान से हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनसठ नंबर। उनसठ नंबर प्रश्न है कि अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया था? यहाँ पे आपको बताना है कि अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया था, तो लेनिन ने तैयार किया था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न साठ नंबर। साठ नंबर प्रश्न है कि जालवेराइन एक संस्था थी। यहाँ पे आपको बताना है कि जलवेराइन एक संस्था थी, तो ये किसकी संस्था थी? तो ये व्यापारियों की एक संस्था थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकसठ नंबर। इकसठ नंबर प्रश्न है कि सोपानी कृषि किस राज्य में होता है? यहाँ पे आपको बताना है कि सोपानी कृषि किस राज्य में होता है, तो उत्तराखंड राज्य में होता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बासठ नंबर। बासठ नंबर प्रश्न है कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो ये 15 मार्च को मनाया जाता है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरसठ नंबर। तिरसठ नंबर प्रश्न है कि आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है, तो सेवा क्षेत्र है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंसठ नंबर। चौंसठ नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। यहाँ पे आपको बताना है कि किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है, तो अपने देश भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंसठ नंबर। पैंसठ नंबर प्रश्न है कि भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है, तो एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियासठ नंबर। छियासठ नंबर प्रश्न है कि भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है, तो कमल का फूल है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सड़सठ नंबर। सड़सठ नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किसे लोकतंत्र का प्राण माना जाता है। इसमें से आपको बताना है कि किसे लोकतंत्र का प्राण माना जाता है, तो राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण माना जाता है, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़सठ नंबर। अड़सठ नंबर प्रश्न है कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनहत्तर नंबर। उनहत्तर नंबर प्रश्न है कि भारत में प्रेस की स्वतंत्रता की जनक किसे माना जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में प्रेस की स्वतंत्रता के जनक किसे माना जाता है, तो जेम्स हिकी को माना जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्तर नंबर। सत्तर नंबर प्रश्न है कि धन निकासी का सिद्धांत किसने दिया था। यहाँ पे आपको बताना है कि धन निकासी का सिद्धांत किसने दिया था, तो दादा भाई नौरोजी ने दिया था, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकहत्तर नंबर। इकहत्तर नंबर प्रश्न है कि रक्त और लौह नीति का को किसने अपनाया था। यहाँ पे आपको बताना है कि रक्त और लौह नीति को किसने अपनाया था, तो बिस्मार्क ने अपनाया था, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, ये सामाजिक विज्ञान के सौ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं और इस सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में चालीस प्रश्न हूबहू रहेगा, ये हमारा गारंटी है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिए और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बहत्तर नंबर। बहत्तर नंबर प्रश्न है कि कन्फ्यूशियस कौन था। यहाँ पे आपको बताना है कि कन्फ्यूशियस कौन था। तो कन्फ्यूशियस एक चीनी विचारक था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिहत्तर नंबर। तिहत्तर नंबर प्रश्न है कि बाढ़ से हानि किसे होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि बाढ़ से हानि किसे होता है। तो फसलों को भी होता है, पशुओं को भी होता है, भवनों को भी होता है, यानी इनमें से सभी को होता है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौहत्तर नंबर। चौहत्तर नंबर प्रश्न है कि हिंद चीन पहुँचने वाला प्रथम व्यापारी कौन था। यहाँ पे आपको बताना है कि हिंद चीन पहुँचने वाला प्रथम व्यापारी कौन था। तो पुर्तगाली था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचहत्तर नंबर। पचहत्तर नंबर प्रश्न है कि जेम्स वाट ने किस यंत्र का आविष्कार किया था। यहाँ पे आपको बताना है कि जेम्स वाट ने किस यंत्र का आविष्कार किया था। तो वाष्प इंजन का आविष्कार किया था। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर। छिहत्तर नंबर प्रश्न है कि सार्क का मुख्यालय कहाँ है। यहाँ पे आपको बताना है कि सार्क का मुख्यालय कहाँ पे है। तो काठमांडू में है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सतहत्तर नंबर। सतहत्तर नंबर प्रश्न है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन में नर्मदा क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन में नर्मदा क्या है। तो नर्मदा नदी है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठहत्तर नंबर। अठहत्तर नंबर प्रश्न है कि बैंक उदाहरण है। यहाँ पे आपको बताना है कि बैंक किस क्षेत्र का उदाहरण है। तो जो बैंक होता है ये तृतीय क्षेत्र का उदाहरण होता है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनासी नंबर। उनासी नंबर प्रश्न है कि बिहार राज्य के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय अधिक है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार राज्य की किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है। तो पटना जिला का अधिक है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अस्सी नंबर। अस्सी नंबर प्रश्न है कि व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया। यहाँ पे आपको बताना है कि व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्यासी नंबर। इक्यासी नंबर प्रश्न है कि भारत का वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा गया है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा गया है। तो मुंबई को कहा गया है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बयासी नंबर। बयासी नंबर प्रश्न है कि कोयला किस प्रकार का संसाधन है। यहाँ पे आपको बताना है कि कोयला किस प्रकार का संसाधन है। तो जो कोयला है ये अनवीकरणीय संसाधन है।
ये आने वाले समय में ख़त्म हो जाएगा और ये एक बार ख़त्म हो जाएगा तो इसे हम दोबारा नहीं बना सकते हैं। तो यहाँ पे कोयला अनवीकरणीय होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरासी नंबर। तिरासी नंबर प्रश्न है कि विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई? यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ पे हुआ था, तो चीन में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौरासी नंबर। चौरासी नंबर प्रश्न है कि सुनामी आने का प्रमुख कारण क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि सुनामी आने का प्रमुख कारण क्या है, तो समुद्र में भूकंप आना है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचासी नंबर। पचासी नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन उपभोक्ता उद्योग है? यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन उपभोक्ता उद्योग है, तो जो चीनी उद्योग होता है ये उपभोक्ता उद्योग होता है, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियासी नंबर। छियासी नंबर प्रश्न है कि किस स्थलीय मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? यहाँ पे आपको बताना है कि किस स्थलीय मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था, तो रेशम मार्ग के द्वारा होता था, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सतासी नंबर। सतासी नंबर प्रश्न है कि कांवर झील किस जिला में स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि कांवर झील किस जिला में स्थित है, तो ये बेगूसराय जिला में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठासी नंबर। अठासी नंबर प्रश्न है कि जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक होता है उसे क्या कहते हैं? यहाँ पे आपको बताना है कि जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे विकसित देश कहते हैं। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नवासी नंबर। नवासी नंबर प्रश्न है कि सुनामी किस स्थान पर आता है? यहाँ पे आपको बताना है कि सुनामी किस स्थान पर आता है, तो समुद्र में आता है, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नब्बे नंबर। नब्बे नंबर प्रश्न है कि भारत का नारियल प्रदेश किसे कहा जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का नारियल प्रदेश किसे कहा जाता है, तो केरल को कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्यानवे नंबर। इक्यानवे नंबर प्रश्न है कि नरोत्तम सिहानुक कहाँ के शासक थे? यहाँ पे आपको बताना है कि नरोत्तम सिहानुक कहाँ के शासक थे, तो ये कंबोडिया के शासक थे, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बानवे नंबर। बानवे नंबर प्रश्न है कि होची मी का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? यहाँ पे आपको बताना है कि होचीमी का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो पथ प्रदर्शक होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरानवे नंबर। तिरानवे नंबर प्रश्न है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की। यहाँ पे आपको बताना है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने किया था, तो सुभाष चंद्र बोस ने किया था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौरानवे नंबर। चौरानवे नंबर प्रश्न है कि तिनकठिया प्रणाली किस पर लागू होता था। यहाँ पे आपको बताना है कि तिनकठिया प्रणाली किस पर लागू होता था, तो ये किस पर लागू होता था, तो ये किसानों पर लागू होता था। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंचानवे नंबर। पंचानवे नंबर प्रश्न है कि चिपको आंदोलन निम्न में से किससे संबंधित है। यहाँ पे आपको बताना है कि चिपको आंदोलन किससे संबंधित है, तो पेड़ बचाने से संबंधित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियानवे नंबर। छियानवे नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किस देश में एक दलीय व्यवस्था है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से किस देश में एक दलीय व्यवस्था है, तो ब्रिटेन में एक दलीय व्यवस्था है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न संतानवे नंबर। संतानवे नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र में फैसले लिए जाते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि लोकतंत्र में फैसले लिए जाते हैं, तो लोकतंत्र में फैसले देर से लिए जाते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अंठानवे नंबर। अंठानवे नंबर प्रश्न है कि भारत में किस प्रकार की लोकतंत्र की व्यवस्था है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में किस प्रकार के लोकतंत्र की व्यवस्था है, तो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र की व्यवस्था है, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न निन्यानवे नंबर। निन्यानवे नंबर प्रश्न है कि नरेगा के अंतर्गत ग्रामीण मजदूर को साल में कम से कम कितने दिनों के लिए रोजगार देने की व्यवस्था है। यहाँ पे आपको बताना है कि नरेगा में ग्रामीण मजदूरों को साल में कितने दिनों को रोजगार देने की व्यवस्था है, तो कम से कम सौ दिनों के लिए रोजगार देने की व्यवस्था है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न सौ नंबर। सौ नंबर प्रश्न है कि भारत में वोट देने का न्यूनतम उम्र क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में वोट देने का न्यूनतम उम्र क्या है, तो अठारह वर्ष है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे Social Science यानी सामाजिक विज्ञान के सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बता चुके हैं और इस सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से चालीस प्लस ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में हूबहू आएगा, ये हमारा गारंटी है।
तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के ज़रूर याद कर लीजिएगा। और इसका पीडीएफ हम बिल्कुल आपको फ्री में देंगे। और इसका पीडीएफ आपको कैसे डाउनलोड करना है और टेस्ट कैसे देना है तो आइए हम आपको बताते हैं। और उससे पहले अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिए ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो सभी के फ़ोन में होता है गूगल और क्रोम, तो दोनों में से किसी एक को आपको ओपन कर लेना है, खोल लेना है। जैसे ही आपका गूगल और क्रोम ओपन होगा तो यहाँ पर देखिए एक सर्च बॉक्स दिखेगा, बस इसमें आपको लिख देना है आस्क और उसके बाद C L A double S. यहाँ पे आपको आस्क क्लास लिख के सर्च कर देना है और जैसे ही सर्च कीजिएगा यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ जाएगा आस्क क्लास, तो बस इसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक क्लिक कीजिएगा यहाँ पे देखिए आस्क क्लास का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप लोग टेस्ट लगा सकते हैं, यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको टेस्ट लगाना है तो इस टेस्ट वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे और इसमें से कौन सा टेस्ट देना है तो सबसे ऊपर वाला टेस्ट आपको देना है। तो सबसे ऊपर वाले टेस्ट पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा टेस्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है स्टार्ट, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे नाम पूछ रहा है तो यहाँ पे आप लोग अपना नाम लिख दीजिएगा, उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए टोटल ये टेस्ट में 20 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं और एक प्रश्न का यहाँ पे चार ऑप्शन है जिसमें से एक सही है। सही वाले ऑप्शन पे अगर आप लोग टिक कीजिएगा तो ग्रीन हो जाएगा, गलत वाले ऑप्शन पे टिक कीजिएगा तो रेड हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है कि परमाणु का नाभिक बना होता है तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बना होता है, तो देखिए ये सही हो गया, सही ऑप्शन है तो यहाँ पे ये ग्रीन हो गया यानी ये सही है। अब आपको दूसरा क्वेश्चन लाना है तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए दूसरा क्वेश्चन आ गया कि ट्रांजिस्टर में विद्युत चालन का क्या कारण है, तो यहाँ पे देखिए क्या कारण है, तो होल एवं इलेक्ट्रॉन होता है। तो अब यहाँ पे देखिए केवल हम इलेक्ट्रॉन पे टिक करेंगे तो गलत हो जाएगा और जो सही आंसर है वो आपको यहाँ पे बताएगा। तो ऐसे ही आप लोग टेस्ट दे लीजिएगा और लास्ट में आपका रिजल्ट भी बता देगा। उसके बाद अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डाउनलोड पीडीएफ, तो इस डाउनलोड पीडीएफ पे आपको क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो रोज़ एक पीडीएफ हम आपको देते हैं और पीडीएफ कब देते हैं तो रोज़ रात आठ बजे आपको एक पीडीएफ दिया जाता है, तो उसे आप लोग डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर देखिए डेट बाय डेट यानी प्रतिदिन हम आपको पीडीएफ दिए हैं, तो इसे आप लोग डाउनलोड कीजिए और डाउनलोड करके आप लोग पढ़ाई कीजिए, रिवीजन कीजिए। तो उम्मीद करते हैं ये क्लास आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.